जंगल तो जुड़े वीडियो में आपने अक्सर देखा होगा कि सेर किस तरह सिकार के लिए दूसरे जानवर पर हमला बोल देते हैं दोस्तो कुछ जानवर को छोड़कर कोई भी सेरों से पंगा लेने की कोशिस भी नहीं करता है हाला कि हाथी और भालू जैसे कुछ जानवर है जो कभी कबार सेरों को सबक सिखा देते दोस्तो सेर अधिक तर भैसो को या हीरन को अपने सिकार बनाने की कोशिस में लगा रहता है और अधिक तर समय वो सफल भी हो जाता है लेकिन कई मोके पर भैसों से पंगा लेना उसके लिए भारी मुसीबत बरा साबित होता है दोस्तो यहाँ भैसा अपने बच्चडे के साथ बैठा होता है लेकिन तभी वहाँ एक सेर पहुंच जाता है और बच्चडे को पगड़ लेता है वो सिकार के लिए उसे लगातार घसिटा चला जाता है और कुछी देर बाद सेर की हरकत पर भैस का पारा चड़ जाता है और वो सेर पर टूट पड़ता है दोस्तो भैसे का बवाल रूप देकर सेर वहाँ से भागने में अपनी भलाई समझता है और इस तरह भैस अपने बचले की जान बचाने में कामयाब हो जाता है दोस्तो यहां खेत में दो बैल आपास में खतनाख तरीके से बिटते दिख रहे हैं दोनों की लड़ाई के बीच एक सार्ड भी कूद गया और दोनों बैलों को उठा कर पटकने लगता है दोस्तो यहां खेत में दो बैल खड़े होते हैं और अगले ही पल एक दूसरे से लड़ पटते तब ही एक सार्ड की भी लड़ाई में एंट्री हो जाती है और वो तो बारी बारी से बैलों को उठा उठा कर पटकने लगता है दोस्तो शार्ड का खतरनाक रूप देखकर दोनों बैल वहाँ से भाग कड़े होते हैं तो दोस्तो उमारे आथ की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो आपको पसंद आयो हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे और वीडियो देने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में